नमस्कार आज करनाल में दर्दनाक सड़क हाथसे में तीन लोगों की मोथ हो गई करनाल में नैशनल हाइवे पर म्यूड धाबे के सामने हुए दर्दनाक सड़क हाथसे में दो यूगकों की मोके पर ही मोथ हो गई जब कि एक यूवक ने अस्पताल में इलाज के दोरान दम तोड़ दिया हाथसा दिली से पंजाब के और जा रही कार का संतुलन बिगडने से हुआ संतुलन बिगडने से कार हाइवे के बीच बने डिवाइडर पर जा चेड़ी पूलिस ने शवो को पोस्ट मार्टम के लिए शव ग्रहे में रखवा दिया है पूलिस के नुसार हाथसा उस वक्त हुआ जब पंजाब के रहने वाले कार सवार दिली से पंजाब के और जा रहे थे इस हाथसे में तीन यूगों की मोथ हो गई है मृतकों की परिजनों को सूजित कर दिया गया है मृतक यूगों के शव कार में इतनी बूरी तरह फस गए कि कड़ी मशकत कर क्रेन की मदद से निकाले गई उनके शव को मेडिकल कॉलेज के शव द्रहे में रखवा दिया गया है पुलिस ने ट्रक चालो को गिरफ्त में ले लिया है और कारेवाहिश शुरू कर दिली से कुरुषेतर की साइड में जाते गई है गाड़ी डिवाइडर क्रोश करके इदर ट्रक के सामने एकदम से आई है अब रीजन क्या रहा है इदर आने का गाड़ी में कोई टेकनिकल फाल्ट हुआ या जो भी है तो अब आके इनको हॉस्पिटल पहुचा दिया है और दो की मोखे पे बुरी तरह के सामने है काफी स्पीड में एक्सिजेंट हुआ जी परिजनों को सूचना दे दी गई है नमास हैर पंजाब में है तो वहां सूचना दे दी है मुआ रहे तो सर पकल अगया कोई नींद की जो किया प्रेक्स ने अभी क्या का अजा सिफता है इस वारे में तो की तैट है इसमें तीन आजमी देट इसको दो ऑस्पिटल पिजा दिये हैं एको अभी जो पुरी तरह कितनी देट होगा है इसमें पहले में एक देट हो चुकी थी और एक में सांच चल रहे हैं उसको हमने पास्टेट देख वाँ पर है और जो तीसरा अब निकला उसकी वी देट होगी है दो देट है इसमें तो सर हुआ जा कि देखना पड़े कर यह वैसे पिंजाब के रहने इसमें पानी के लिए सब्सक्राइब बचन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए